सभी को प्रणाम, नमस्कार। अभ्यास, हम अभ्यास क्या है इसे समझेंगे और मुझे सब्सक्राइब करें। अभ्यास के बारे में कहावत है, करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जात ही सिल पर परत निशान। जैसे रस्सी कुआं से पानी निकालते समय रस्सी के बार बार ऊपर नीचे घर्षण होने से पत्थर में निशान हो जाता है, उसी तरह यदि कमजोर बच्चा है या हमसे जो कार्य नहीं बन रहा है या हम जो कार्य नहीं कर सकते हैं, असंभव कार्य भी लगातार अभ्यास करते रहने से वह कार्य हो जाता है। तो अभ्यास का मतलब ये है प्रयास। हम किसी कार्य में कितना प्रयास करते हैं, इसके बाद हम अपने को हार मान लेते हैं और उस कार्य से हम विपरीत दिशा में चले जाते हैं। तो ये अभ्यास का मतलब है आप जिस क्षेत्र में हैं, जिस कार्य को आप कर रहे हैं, उसी में लगातार अभ्यास करते रहें, निश्चित ही एक दिन आपको सफलता मिलेगी। अच्छा, बच्चे क्या करते हैं, पढ़ते समय अभ्यास कम करते हैं, स्कूल जाते हैं लेकिन अभ्यास कम करते हैं। और कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जो कि ट्यूशन चले जाते हैं, तो ट्यूशन जा, जाते हैं, वो बच्चे भी उतना ट्रेंड नहीं हो पाते जितना कि जो बच्चा लगातार मन लगा करके अभ्यास करता है। तो अभ्यास का हमारे जीवन में बहुत अधिक महत्व है। हम अभ्यास के द्वारा ही कठिन से कठिन कार्य में सफलता पा लेते हैं। कोई छोटा बच्चा है लेकिन वह कठिन कार्य नहीं कर सकता है, लेकिन यदि वो ये चाहे कि मैं इस कार्य को एक ना एक दिन करके रहूँगा, मैं इसको मुझे करना है, और वो उसको करने के लिए वो लगातार उसमें अभ्यास करता है, उसके तरीके अपनाता है, तो वह सफलता, सफल हो जाता है।
तो हमारे जीवन में अभ्यास का बहुत बड़ा महत्व है और हमें अभ्यास से हिम्मत नहीं हारना चाहिए। किसी भी क्षेत्र में अभ्यास की, प्रयास की बहुत बड़ी भूमिका होती है, जिसके कारण हम सफलता को पा लेते हैं। नमस्ते।